Hello friends, welcome to Sarthi Little Garden. और कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, आज मैं जो English Daisy है, जिसे बेलीज भी कहते हैं, इसके शीड आप कैसे कलेक्ट करें नेक्स्ट सीज़न के लिए, तो इस पर आज का वीडियो है। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत सारे शीड पॉड बन रहे हैं, बहुत सारे शीड तैयार हो रहे हैं। और ये देखिए, ये इस तरीके का इसका ये पॉड है और इसमें छोटे छोटे से ये शीड लगे हुए हैं दोस्तों, ये जो सूखा सा है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको निकाल के मैं आपको दिखाती हूँ हाथ में। तो ये इस तरीके से ये बहुत जल्दी से झड़ जाते हैं हल्का सा टच करने पर ही। तो आपको इन्हें सूखने से पहले, ये देखिए, ये देखिए नीचे से ये जब से सूखते रहते हैं तो ये झड़ते रहते हैं। ये देखिए मेरे हाथ में, तो ये पीला पीला तो इसके ऊपर का हिस्सा है, लेकिन उसके नीचे जो ये शीड लगे हुए हैं, ये देखिए इनका थोड़ा जो शेप है वो तिल के जैसा होता है। ये देखिए, ये वाइट वाइट से, तो ये पीला पीला नहीं देखना है आपको, ये जो वाइट वाइट से गिरे हुए हैं तिल के जैसे शेप के, तो ये इसके शीड हैं। तो बहुत सारे शीड इसके बन जाते हैं और इजी टू ग्रो है, आप अपने विंटर गार्डन में से लगाइए। तो ये देखिए दोस्तों, ये कितने सारे ढेर सारे ये निकले हैं। तो ये अभी भी गिर गिर के अपने आप ही इनके बेबी प्लांट बन रहे हैं। तो ये देखिए, ये कुछ इस तरह से दिखाने की मैं कोशिश कर रही हूँ कि ये देखिए, ये सूखे हुए से ये ये इनमें शीड के थोड़े थोड़े से वो दिख रहे हैं। तो ये इनके शीड हैं। तो आप इन्हें कलेक्ट कर लीजिए, ड्राई रखिए फ्रेंड्स आप इनको, क्योंकि शीड ड्राई रहेंगे तभी जाकर आपके नेक्स्ट सीज़न में काम आएंगे। तो जहाँ तक कोशिश करें धूप में रखने की कोशिश करें, और इस तरीके से ये अपने सीज़न में जर्मिनेशन इनकी बहुत अच्छी होगी। बरसात के मौसम में नमी आप रहने न दें शीड्स को, थोड़ा धूप आप दिखाएं अपने सारे ही शीड जितने भी कलेक्ट करें। तो होप करती हूँ फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।